Now page number forty one, creating a new document. यदि हम कोई नया डॉक्यूमेंट्स क्रिएट करना चाहते हैं, ठीक है, sometime you may need to create another new documents while working in MS Word. जब हम MS Word में काम कर रहे होते हैं, यदि हमें कोई नया डॉक्यूमेंट्स हमें क्रिएट करना है तो, तो क्या करेंगे, to create a new document follow the step. हमें ये सारे स्टेप हमें फॉलो करने होंगे। फर्स्ट हम क्या करेंगे, click on file tab, file tab पे क्लिक करेंगे, ठीक है, सबसे पहले। फिर फाइल मेन्यू अपीयर्स हो जाएगा, यहाँ पे आपको दिखाई देगा, ठीक है। फिर यहाँ पे आएगा हमारा न्यू ऑप्शन आएगा, ठीक है, फाइल मेन्यू में न्यू ऑप्शन आएगा, उसको क्लिक करेंगे। फिर उसके बाद हमारा आएगा न्यू ऑप्शन के बाद हमारा क्या आ जाएगा, ब्लैंक हमारा डॉक्यूमेंट्स बटन आएगा, तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, ठीक है। Finally click to create button, फिर उसके बाद हमारा आ जाएगा क्रिएट बटन, ये हमारा ओपन हो जाएगा, ठीक है, ब्लैंक डॉक्यूमेंट्स खुल जाएगा। फिर यहाँ क्रिएट करेंगे तो एम एस वर्ड्स जो होता है open a new blank documents, ठीक है, और यहाँ पे नया डॉक्यूमेंट्स खुल जाएगा। अब हमने क्या करना है, एग्जिटिंग MS Word, ठीक है, जब हमें एग्जिट होना होता है तो क्या करेंगे, after finishing your work in MS Word, है ना, यदि आपका काम खत्म हो जाता है MS Word में तो हम क्या करेंगे, है ना, you should exit from it. आपको क्या चाहिए कि आप उसे एग्जिट हो जाएं, that is close, है ना, इट टू डू दिस। हमें सबसे पहले क्या करना है, click on the file tab. सबसे पहले फाइल टैब हमें यहाँ पे अपीयर हो रहा है, ठीक है, फाइल टैब पे क्लिक करेंगे and then click on the क्या, एग्जिट, यहाँ पे एग्जिट ऑप्शन आएगा, ठीक है, in the menu file open होगा तो यहाँ पे, ठीक है, आ जाएगा। फिर यहाँ पे एग्जिट करेंगे तो हम एग्जिट होंगे। और click on the close button, यहाँ पे हमारा राइट साइड में हमारा क्लोज बटन होता है, ठीक है, टाइटल बार पे, ये हमारा टाइटल बार है, यहाँ पे राइट साइड में यहाँ पे क्लोज बटन होगा। हम सिंपली यहाँ पे इसको क्लोज करेंगे तो वो तभी भी हम, ठीक है, हम एग्जिट हो जाएंगे। क्योंकि इसका एग्जिट होने का हमारा शॉर्टकट की क्या होता है कीबोर्ड पे, ऑल्ट प्लस एफ फोर हम प्रेस करेंगे तो हम एग्जिट हो जाएंगे। नाउ सम मोर टिक्स, यदि हम कुछ चीज़ और कुछ ऐड करना चाहते हैं, जैसे हमारा आएगा चेंजिंग फॉन्ट टाइप, यदि हम कोई फॉन्ट टाइप चेंज करना चाहते हैं, साइज या कलर, ठीक है, उसके लिए हम क्या करेंगे, a font is a style and shape of letter in the text. क्या होता है, एक, एक लेटर का, ठीक है, स्टाइल या शेप हम चेंज करने को हम क्या बोलते हैं, उसको फॉन्ट कहा जाता है, ठीक है। There are different font types available in MS Word. हमारा क्या होता है यहाँ पे कि डिफरेंट टाइप ऑफ फॉन्ट यहाँ पे अवेलेबल होते हैं, ठीक है, ये आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। टू चेंज फॉन्ट टाइप, यदि हम फॉन्ट टाइप हम चेंज करना है, यदि हमें कुछ चीज लिखा है, सिलेक्ट द टेक्स्ट, पहले हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, हमने कुछ लिखा है जो टेक्स्ट को, ठीक है, उसको पहले सिलेक्ट करेंगे, फिर हम फॉन्ट टाइप पे जाएंगे, यहाँ पे हमारा दिखाई दे रहा है, ठीक है, फॉन्ट टाइप बॉक्स होगा, ठीक है, जो कि रिबन के अंदर होता है, ठीक है, होम टैब के अंदर, अंडर द होम टैब, ठीक है, a list of font type appear, सारी लिस्ट आ जाएगी हमारी होम टैब की, ओके, ये आपको दिखाई दे रहा है। Click on the font type, हम कोई भी हम फॉन्ट टाइप पे हम क्लिक करेंगे, यहाँ पे हमने ये वाला चीज हमने सिलेक्ट किया है, ठीक है, तो चेंज, अब हमारा क्या होता है, चेंज हो गया हमारा फॉन्ट टाइप हमारे यहाँ पे चेंज हो गया, ओके। फिर क्लिक इन फॉन्ट साइज बॉक्स। अब हम क्या करेंगे, फॉन्ट यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको, यहाँ पे साइज आएगा, ठीक है, हमें कितना साइज चाहिए, नंबरिंग आएगी यहाँ पे, वो हमारा, ठीक है, हम क्लिक करेंगे तो उतना हमारा चेंज हो जाएगा फॉन्ट चार्ट। हम साइज पे हम क्लिक करेंगे, click on a colour in the font colour. अब यहाँ फिफ्थ में पे कलर आएगा, हम कैसा हम कलर हम करना चाहते हैं, ओके, तो यहाँ पे हमारा आ जाएगा to font type size and colour in the selected text gets change. अब हमारा क्या हो गया, यहाँ पे हमारा स्टाइल भी चेंज हो गया, शेप भी हो गया चेंज, ठीक है, और यहाँ पे कलर भी हो गया। हमने यहाँ साइज कर लिया, कलर कर लिया, ठीक है, और शेप भी हमने इसकी चेंज कर ली। Now making text bold, italic और अंडरलाइन। यदि हम अपना टेक्स्ट को जैसे बोल्ड बड़ा है ना, मोटा करना चाहते हैं, इटैलिक में करना चाहते हैं, अंडरलाइन करना चाहते हैं, सबसे पहले हम टेक्स्ट को हम सिलेक्ट करेंगे, ठीक है, click in one of these, फिर हम यहाँ पे हमारा ऑप्शन आएगा, देखिए, ठीक है, बोल्ड का आया है, इटैलिक का आया है और अंडू का यहाँ पे ऑप्शन आया है, ठीक है, ये आपको दिखाई दे रहा है। वन बाय वन इसको क्लिक करेंगे, select the text change accordingly. First हमने पहले सिलेक्ट किया, फिर देखिए यहाँ पे दिस इज अ सिंपल, यहाँ पे हमने सिलेक्ट किया, फिर हमने बोल्ड पे क्लिक किया तो ये बोल्ड हो गया, फिर हमने इटैलिक पे क्लिक किया सिलेक्ट करके तो ये इटैलिक में हो गया, फिर हम अंडरलाइन पे क्लिक करेंगे तो ये सिंपली, ठीक है, अंडरलाइन हो जाएगा। नाउ अब आप देखिए इनका शॉर्टकट की क्या होता है, हमें बोल्ड करना होता है, ठीक है, जब हमें बोल्ड करना होता है तो कंट्रोल प्लस बी हम करेंगे, प्रेस करेंगे तो हमारा बोल्ड हो जाएगा वाला टेक्स्ट, ठीक है। कंट्रोल प्लस आई करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, हमारा टेक्स्ट इटैलिक में हो जाएगा। कंट्रोल प्लस यू करेंगे तो वो अंडरलाइन में हो जाएगा। नाउ अंडू एंड रिडू, अब हम कैसे करेंगे? Undo means to cancel the last action, ठीक है, जो हमने कुछ चीज लिखा है या कुछ भी किया है हमने टेक्स्ट पे, तो वो क्या कर दे, वो रिमूव कर देगा, वो उसको हटा देगा। And redo means to repeat, क्या करेगा, उसको वो लेके आ जाएगा, जो हमने लास्ट एक्शन किया था वो उसको लेके आ जाएगा। ये, ये देखिए यहाँ पे हमारा इसके सिंबल बने होते हैं अंडू एंड रिडू के। Okay, this is for your click on undo and redo button, ठीक है, यहाँ पे आपको दिखाई देगा टास्क बार पे हमारा ये अंडू और रिडू ऑप्शन होता है। इसका हमारा शॉर्टकट की होता है कंट्रोल प्लस जेड करेंगे तो अंडू हो जाएगा, कंट्रोल प्लस वाई करेंगे तो रिडू हो जाएगा। अब हम करते हैं प्रिंटिंग ए डॉक्यूमेंट। यदि हमें कोई डॉक्यूमेंट्स को प्रिंट करना है तो हमें ये सारी चीज़ें फॉलो करनी होंगी। सबसे पहले हमें फाइल टैब पे जाना है, फिर जो फाइल मेनू अपीयर्स होगा उस पर प्रिंट का ऑप्शन आएगा, ठीक है, फाइल मेनू में। फिर यहाँ पे हम करें प्रिंट डायलॉग बॉक्स अपीयर्स हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। As ask your teacher if all setting in the print dialog box are correctly. अपने टीचर से आप पूछोगे यदि आपकी सारी सेटिंग करेक्ट है, या यदि आपकी सारी सेटिंग करेक्ट है तो आप क्या करोगे, प्रिंट बटन पे क्लिक करोगे तो आपका जो डॉक्यूमेंट्स है वो प्रिंट हो जाएगा। Your document will be printed, okay, collected and keep it for a record in your computer file. और है ना? इसको अपने पास रखना है और कंप्यूटर फ़ाइल में इसको सेव करके भी आपको रखना है। You can also click on the print आप क्या कर सकते हैं? Print button on the task bar to print your document. हमारा टास्क बार पे हमारा प्रिंट का ऑप्शन आता है, हम उस पर हम क्लिक करेंगे तभी भी हमारा डॉक्यूमेंट प्रिंट आउट हो जाएगा। Okay, now I hope you all have understood this lesson very well.